स्वागते दोस्तों आप सभी को टिकी राच यूटूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung W25G या फिर किसी भी Samsung मूबायल में कैसे आप screenshot capture कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या होता है कि मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप long screenshot और साथ ही साथ कैसे आप screenshot नॉर्मल screenshot ले सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको complete detail में बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहेगा और साथ ही साथ चेनल को subscribe करके बिल आइकन को भी दबा दीजेगा तो दोस्तों यहाँ पर देखिए Samsung Mobile में जो है हर model में Samsung का screenshot लेने का तरीका एक ही होता है ठीक है हर mobile में एक जैसा ही होता है तो आपका कोई भी mobile, कोई भी model हो उसे कोई फरक नहीं पड़ता है यह video देखने के बाद आप भी जो है अपने किसी भी Samsung model पे जो है आप screenshot ले सकेंगे ठीक है तो यहाँ पी देखिया आपको क्या करना है, सबसे पहला तो यहाँ पे normal जो होता है, आपको यहाँ पे power button दिया गया है, और यहाँ पे आपका volume down button, हो सकता है कि volume down button यहाँ पे भी हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको volume down button और pound button एक साथ प्रेश करना है, तो आपका यह screenshot बन चु इसे ले सकते है, second तरीका जो है, आप अपना जो यह हाथ है आपका, यह हाथ को complete ले, आपको यहाँ पे ऐसे रखना है, पुरा आपको यहाँ पे ऐसे रखना है, और इसे ऐसे करना है, ठीक है, ऐसे करना है, आपका जो pump है, इसे आपको दबा के आपको swipe करना है, ठीक है, इ देख सकते हैं, यहाँ पे capture हो चुका है, ठीक है, तो यह दो तरीका है, यदि दोस्तों, आपका यह काम नहीं कर रहा है, ठीक है, इस swipe, if the swipe is not working, यदि यह काम नहीं कर रहा है, तब आपको क्या करना है, simply आपको जाना है, अपने mobile का settings पे, और settings पे जाने के बाद में, दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे simply आपको जाना है, advance and feature पे, उसके बाद आपको यहाँ पे motion and gesture पे आपको जाना है, और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Palm Swipe Capture यह आपका On कर रखना है, ठीक है? अब दोस्तों यह तो रहा आपका screenshot आप कैसे ले सकते हैं ठीक है? लेकिन दूस्तों यहां पे अभी मैं आपको बताऊँगा कैसे आप यहां पे long screenshot ले स्क्रीन शॉट ले सकते हैं ठीक है, long screenshot लेने के लिए देखें दूस्तों, क्या होता है कि दूस्तों यही हर Samsung मूबायल में यह feature नहीं दिया गया है ठीक है अब भी समझ लिजी यह दिए आपके mobile में है तो आप के से चेक कर सकते हैं यहां पे कोई भी कुछ सर्च कर लिजे उसके बाद यहां पे screenshot लिजे तो यहां पे आपको option दिखाए देगा long screenshot ठीक है लेकिन यह दिए आपका यह option नहीं है तो घबरानी वाली बात नहीं आ तो डीकर देख लिएगा और यहां पे आप सर्च कीजे लॉंग स्क्रीन शोट अपको यह दिखाएदेगा यह वाला application आपको क्या नहीं है सिंपली इस से आप ओपे कर लिजुगा ओपिन करने के बाद में आपको क्या करना है यहाँ पे यहाँ पे आपको क्या करना है simply आप देख सकते हैं यहाँ पे इसे आपको क्या करना है simply आपको यहाँ पे allow कर देना है allow की जगा और यहाँ पे आप देख सकते है यह जो आपको दिया गया है capture web page यहाँ पे click की जगा तो यहाँ पे आप कुछ भी search कर लिजए जैसे कि मैंने यहाँ पे hello search किया तो यह करने के बाद में Google में मैं आ चुका हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं सेट स्टार्ट पोजिशन ठीक है, यहाँ पे सेट स्टार्ट पोजिशन मैंने क्लिक किया और इसके बाद में यहाँ पे आपको स्क्रोल डाउन करना है स्क्रोल डाउन करना है स्क्रोल डाउन कीजिए कहां तक आप स्क्रिंशोट लेना चाहते है वो स्क्रोल डाउन कीजिए यहाँ और end and capture पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे end and capture पे, आप देख सकते है, screenshot बन जुका है, ठीक है, आप देख सकते है, एक तम high quality में screenshot बन जुका है, तो इस प्रकार से दोस्तों, आप जो है, आसानी के साथ इस app के जरिये से screenshot ले सकते, यहाँ पे auto scroll mode का इस्तेमाल करके, यहाँ पे आप चले जाएगा, installed app services, long shot, यहाँ पे enable कर दीजेगा, ठीक है, okay कर दीजेए, अब यह करने के बाद में क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ अभी, क्या होगा आपका यहाँ पे, तो यहाँ पे अभी आप जो है, यहाँ पे click करते है, तो आप start now पे click किजेगा, तो करने के बाद में आप द चले जाता हूं एक बार बेक चला गया तो यहां पर ओकिव नोटिफाई हट चुका है एक बार मैं बैक चले जाता हूं दुबारा से यहां पर क्लिक करता हूं स्टार्ट पे क्लिक किया मैंने और यहां पे जाने के बाद में यहां पे क्लिक किया और यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे यहां पे मैंने स्टार्ट क्लिक किया तो स्टार्ट क्लिक करने के बाद में ओके यहां पे जो है यह अभी सही से काम नहीं कर रहा है तो आप एक बर एप को बंद कर सकते हैं बंद करने के बाद में दुबारा आप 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 कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहां पर आपको और भी ऑप्शन वगेरा दिया गया है यहां पर इमेजस वगेरा भी दिया गया है ठीक है यह सारा कुछ आप कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर देखिए बाकी जो हैं स्क्रिंशोट मैंने आपको बता दिया है यह दो बटन का इस्तमाल करके आप कर सकते हैं ठीक है यह दोनों बटन का इस्तमाल कर सकते हैं आप क्लेंडर पे जा सकते हो और यहां पे भी आप ले सक ठीक है तो आप देख सकते हो यहां पर, कहीं पर भी जाकर आप screenshot ले सकते हैं बहुत ही बढ़ी है और यह था दोस्तो complete screenshot अभी यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ, messages में चला गया, messages में screenshot ले लिया और बाकी में चला गया, यहां पे settings पे चला गया settings का screenshot में ले सकता हूँ यहां पे आप देख सकते हूँ तो complete दोस्तों इस प्रकर से आप screenshot जो है ले सकते हैं तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा Thanks for watching